Hello everyone, welcome to Anu Amaya skin care और मैं हूं अनु। फ्रेंड्स, coconutoil और विटामिन E कैप्सूल या विटामिन E ऑयल आपने कई तरीके से अलग-अलग इस्तेमाल ज़रूर किया होगा, लेकिन क्या आपने कभी इन दोनों को मिक्स करके अप्लाई किया है? नहीं किया है ना? तो आज का वीडियो देखने के बाद आप इसको 100% अप्लाई करने वाले हो। Friends, coconutoil antibacterial, antioxidant, anti fungal properties से रिच होता है। अगर बात की जाए विटामिन E कैप्सूल या ऑयल की, तो ये फेस से दाग धब्बे रिड्यूस करने का काम करता है या फिर फेस पे ग्लो लाने के लिए हम इसका एप्लीकेशन करते हैं। लेकिन एक रेशियो में अगर इन दोनों को मिक्स करके हम एप्लीकेशन करते हैं तो आपको इसके बहुत सारे बेनिफिट मिल सकते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं कि इन दोनों इंग्रेडिएंट को किस रेशियो में हमको एक साथ मिक्स करना है। तो इसके लिए हमको तकरीबन 2 टेबल स्पून लेना है coconutoil. इसमें हम 1 कैप्सूल का इस्तेमाल करेंगे। जी हाँ, 2 टेबल स्पून coconutoil में हमको सिर्फ एक कैप्सूल का इस्तेमाल करना है। फ्रेंड्स, मार्केट में विटामिन E कैप्सूल कई तरीके के आते हैं। अगर आप चाहें तो विटामिन E ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं ये वाला कैप्सूल इस्तेमाल करती हूँ, ग्रीन वाला जो एवियन करके आता है, बिकॉज ये बहुत अफोर्डेबल प्राइस पे मिल जाता है और लगभग हर जगह, हर मेडिकल स्टोर पे आपको ये आसानी से मिल जाएगा। तो मैंने coconutoil और विटामिन E को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। ये हमारा जादुई सॉल्यूशन बनके तैयार होता है। अब चलिए देख लेते हैं इसको कब कब किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, विटामिन E और coconutoil दोनों ही मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ में रिच होते हैं, इसलिए अगर हम अपनी ड्राई स्किन पे इनको मिक्स करके अप्लाई करते हैं तो आपको बहुत सारे बेनिफिट मिल सकते हैं। आपको इसको फेस पे, स्किन पे अच्छी तरह से अप्लाई करना है। हल्के हाथों से तकरीबन 2 से 3 मिनट्स के लिए मसाज दे देना है। ऐसा करने से होगा क्या, स्किन की ड्राइनेस तो जाएगी, साथ ही साथ आपकी स्किन में ग्लो बरकरार रहेगा, स्किन डीपली हाइड्रेट रहेगी, जिससे बार-बार जो, अ, विंटर्स में स्किन फटने की प्रॉब्लम होती है या स्किन में ड्राई पैचेस दिखने लगते हैं, वो प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आप पिंपल्स और एक्ने से परेशान हैं तो ये सॉल्यूशन आपको उसमें भी राहत दिला सकता है। आपको ये फेस पे अप्लाई करना है। आप इसको कॉटन की हेल्प से भी अप्लाई कर सकते हैं या फिर फिंगर की हेल्प से भी कर सकते हैं। अच्छी तरह से लगा लेना है, बट मसाज मत दीजिएगा, ऐसे ही आपको छोड़ देना है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है और आप इनके साथ कंफर्टेबल नहीं हो, मीन्स अगर आप फेस पे लगाते हो आपको चिपचिपाहट सी फील होती है, तो आपको करना क्या है, एक कॉटन बॉल की हेल्प से जहाँ जहाँ पे आपको पिंपल्स या एक्ने की प्रॉब्लम हुई है वहाँ पे लगा लीजिए। आप इसको रात भर फेस पे लगा के रखिए और सुबह हल्के गुनगुने पानी से फेस वॉश कर लीजिए। जब आप ये रेगुलर करेंगे तो धीरे-धीरे आपके फेस पे जो मुहासे हो रखे हैं, एक्ने हो रखे हैं, उनसे आपको छुटकारा मिल जाएगा।
फ्रेंड्स, ये सोल्यूशन स्किन से दाग धब्बे रिड्यूस करने का काम भी बखूबी करता है। फेस पे लगाना है, हल्का मसाज देना है, तकरीबन हाफ आवर आपको ये फेस पे लगा के रखना है। उसके बाद आप चाहें तो गुनगुने पानी से वॉश कर सकते हैं, या अगर आप कंफर्टेबल हैं तो इसको फेस पे रात भर लगा के रख सकते हैं। स्किन में ग्लो आएगा, साथ ही साथ अगर किसी तरह के दाग धब्बे हैं तो वो भी धीरे धीरे रिड्यूस होने लगेंगे, बट आपको ये रेगुलर करना होगा। फ्रेंड्स, इन दोनों का मिक्सचर आपकी स्किन से डेड स्किन सेल्स को रिमूव करने का काम भी बखूबी करता है। आपको फेस पे लगाना है, हल्के हाथों से एक मिनट के लिए मसाज देना है, फेस वॉश कर लेना है। ऐसा आपको वीक में दो से तीन बार करना है। फेस पे अगर डेड स्किन सेल्स है तो वो निकल जाएंगी और अगर नहीं है तो वो आने नहीं पाएंगी। फ्रेंड्स, इन दोनों का मिक्सचर आपकी स्किन से फाइन लाइंस और रिंकल्स को रिड्यूस करने का काम भी बखूबी करता है। ये एंटी एजिंग की तरह काम करते हैं, बट इसके लिए आपको करना क्या है, फेस पे लगाना है, फिर से मसाज जरूर देना है ताकि ये स्किन में अंदर तक जा सके और लगा के तकरीबन आपको दो से तीन घंटे फेस पे ये रखना है। फिर नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। याद रखिएगा, एंटी एजिंग मसाज हमको अपवर्ड डायरेक्शन में करना है या सर्कुलर मोशन में करना है, नीचे की तरफ ऐसे ऐसे करके नहीं करना है। आप ये पर डे कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास टाइम उतना नहीं होता है तो वीक में कम से कम दो से तीन बार ये जरूर करें। फ्रेंड्स, अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा ड्राई हैं, रफ हैं, मीन्स आप कोई भी कंडीशनर लगाते हो, शैम्पू लगाते हो, मास्क लगाते हो, लेकिन आपके बाल ऐसे उड़े उड़े से रहते हैं, मीन्स मैनेजेबल नहीं है, तो इन दोनों का मिक्सचर आपके बालों को मैनेजेबल बना सकता है, आपके बालों को मजबूती दे सकता है, साथ ही साथ इनकी जो ग्रोथ है उनको भी फास्ट कर सकता है। लेकिन एक बात मैं और ऐड करना चाहूँगी, ये एप्लीकेशन करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि vitamin E capsule, vitamin E oil आपको सूट कर रहा है या नहीं। आप एक बार इसको बालों में अप्लाई करेंगे, अच्छी तरह से बहुत हल्के हाथों से मसाज देंगे, रगड़ रगड़ के कस के नहीं देना है। मसाज करने के बाद आपको कॉम्ब आउट नहीं करना है बालों को, ऐसे ही आप अच्छी तरह से बांध लीजिए, चोटी कर लीजिए और नेक्स्ट डे आपको शैम्पू कर लेना है। एक दो बार के एप्लीकेशन में अगर आपको कोई डिफरेंस दिखता है, मीन्स अगर आपको लगता है कि आपके बाल झड़ना थोड़े से कम हुए हैं या फिर कम नहीं हुए तो वहीं पे रुके हुए हैं, तो आप इसका एप्लीकेशन आगे भी करिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका हेयर फॉल ज़्यादा हो रहा है, बढ़ रहा है, तो आपको ये नहीं करना है, आपको ये सूट नहीं कर रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपके बालों में डैंड्रफ है तो उसमें भी आपको ये मिक्सचर बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे सकता है। जैसा कि मैंने बताया, coconut oil होता है एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल। साथ में अगर आप इसमें दो तीन ड्रॉप या सात आठ ड्रॉप लेमन जूस की ऐड कर लेते हैं, ये आपके बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग होना चाहिए। लेमन को इन दोनों के साथ मिक्स करके बालों में अच्छी तरह से अप्लाई करिए। हाफ आवर के लिए बालों में लगे रहने दीजिए उसके बाद शैम्पू कर लीजिए। तीन से चार बार जब आप ऐसा करेंगे तो आपके बालों से डैंड्रफ पूरी तरह से चला जाएगा। विंटर्स में कई बार होता है हमारी जो फिंगर्स है इनका ये हिस्सा जिसको क्यूटिकल्स कहते हैं ये निकलने लगता है, ये काफ़ी ज़्यादा पेनफुल हो जाता है, कई बार हम खींच के उखाड़ देते हैं। तो अगर आप इन दोनों को मिक्स करके इस जगह पे अच्छी तरह से लगाते हैं, मैं आपको लगा के बता रही हूँ, जैसे ये मिक्सचर है, अगर आप इसको इस जगह पे ऐसे लगाते हैं तो ये धीरे धीरे जो क्यूटिकल्स निकल रहे हैं, ड्राइनेस जो इनकी है वो ख़त्म हो जाती है, जिससे ये सॉफ्ट हो जाते हैं। इसको आप पर डे कर सकते हैं, दिन में दो बार कर लें तो बहुत अच्छा है, लेकिन टाइम नहीं है तो फिर से कहूँगी रात में लगा के सो जाइए ताकि रात में ये अपना काम करता रहे। आपको तुरंत बहुत ही सॉफ्ट एंड स्किन देखने को मिलेगी। फ्रेंड्स, ये मिक्सचर आपके स्किन टोन को भी ब्राइटन बना सकता है, लाइटन बना सकता है। सनटैन हो गया है या स्किन डार्कर हो गई है तो अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो ये सनटैन को पूरी तरह से ख़त्म करता है और आपकी स्किन को एक से दो टोन तक लाइटन करता है। फ्रेंड्स, ये तो हो गए इसके यूजेस। अंत में मैं आपको एक Disclaimer देना चाहती हूँ, अगर आपकी स्किन ऑयली है, अगर नॉर्मल है या ड्राई है तो जैसे मैंने आपको बताया वैसे इसका एप्लीकेशन करना है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप विटामिन ई कैप्सूल का इस्तेमाल कम करेंगे। मीन्स मैंने एक कैप्सूल का इस्तेमाल किया था, आप हाफ कैप्सूल का इस्तेमाल करिए, उससे ज़्यादा बिल्कुल मत करिए। सो फ्रेंड्स, मैंने नारियल तेल और विटामिन ई ऑयल के छः से सात यूजेस आई थिंक मैंने ज़्यादा बताए हैं। आप इसको अप्लाई करिए और अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा, मुझे वेट रहेगा। सो फ्रेंड्स, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत ख्याल रखें। Thanks for watching, bye bye.